प्रेंड्स वागत है आप लोग कान पूर्णा किचिन में आज की हमारी रेस्पी है गाजर की खीर की अब जो है सर्दियां जा रहे हैं इसलिए जो है मैंने सोचा आज चलिए गाजर की खीरी बना लेते हैं बहुत ही सौधिष्ट बनती हैं गाजर का हलुआ तो हम रोज लेकिन गाजर की खीर यह बहुत ही सौधिष्ट बन कर तयार होती है चलिए बनाना शुरू करते हैं यह मैंने 500 ग्राम गाजर लिए इनको मैंने छील कर धो लिया है हम इन गाजरू को कद्दू कस कर लेते हैं हमारी घिस चुकी है हमें देखिए कोछ इस तरीके से मोटे वा आधा चमन देशी घी डाल देंगे गैस का फ्लेम मीडियम पे रहेगा काजरू को इसमें डाल देंगे और इसको भूनेंगे इसको हमें इतना भूनना है कि इसका कलर चेंज करना है हम इसको पांच मिनट के लिए धग देंगे गाजरो को देख लेते हैं गाजर काफी अच्छे से ओबल चुकी है और इसने कलर भी चेंज कर लिया है अपना अब हम इसमें चीनी डालेंगे चीनी मैंने 100 ग्राम चीनी लिए आधा कि लो गाजर में 100 ग्राम चीनी पढ़ जाती है अराम से क्योंकि गाजर भी अपने आप में मीठी होती है अब हम इसको थोड़ी देर और इसी तरीके से ओबा लेंगे जिससे चीनी अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाए तफले हम लोग पे रखेंगे और इसको पांच मिनट के लिए और ढग देंगे इस बीच में थोड़ा सा एक काम और कर लेते हैं अब हम एक छोटा मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें हम ये चाबल मैंने लिए है ये मैंने इसको दो घंटे पहले भिगो दिया था ये मैंने चार चम्मक चाबल लिए है इसका हम इसको पीस लेंगे थोड़ा दर दरा सा पानी निकाल देंगे और इन चाबलो को पीश लेंगे चाबलो के साथ ये चार हरी लाइची और इसी के साथ मैं ये पांस से छे काजू इसमें डालकर दरदरा पीश लूँगी इससे जो हमारा खीर का फ्लेवर आएगा वो बहुत ही टेस्टी आएगा बिल्कुल एक दम बहुत ही अच्छा बहुत शाइनी तो चलिए इसे पीस लेते हैं देखिए कोछ इस तरीके से मैं आपको दिखाती हूँ चाबल हमारे अच्छे से पिस्सु के हैं कि कीनी का पानी भी अच्छे से सूप चुका है तो रही जाता है अब हम इसमें डालेंगे दूद लिटर से ज्यादा करीब 7 लिटर के करीब मेरे पास दूद है वो इसमें डाल दूँगी दूद इसमें ज्यादा ही अच्छा लगता है चलाएंगे गैस का फ्लेम मीडियम पे कर देंगे और इसी के साथ हमने यह जो चाबल पीस कर रखे थे इनको भी इसी में डाल देंगे और इसको अच्छे से पकने देंगे बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे जिससे यह नीचे लगे ना चाबल हमारे कच्छे हैं लेकिन जब काजर पकेगी कुछ गाड़ा पनाएगा खीर में तो चाबल भी हमारे बहुत अच्छे से इसमें पक जाएंगे अब हमें इसे लगातार इतना पकाना है कि दूद इसमें आधा रह जाए और हम एक इसमें गाड़ा पना जाए तो अब हम इसको जब तक पकाएंगे इसमें जब तक यह गाड़ी नहीं हो जाती है खीर काफी गाड़ी हो चुकी है अब मैं कैस का फ्लेम बंद कर दूँगी और इसमें अब हम थोड़ी सी मीवा डालेंगे यह थोड़े से काजू थोड़े से बदाम थोड़े से बदाम और थोड़े से यह पिस्ते में इसमें डाल दूँगी अब इसे सर्विवे कर लेते ये गाजर की खीर बन कर तयार हो चुकी है आप लोग भी इसे जरूर ट्राइ करें अब आप लोग को मेरी रैस्पी पसंद आई हो तो आप लोग मुझे लाइक केजिए जादे से जादे शेयर केजिए अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना खुलिए चलिए तो फिर मिलती हूँ इंक और नई रैस्पी के साथ